हेलो गैसाल कॉंडू स्पेशल एजुकेशन नमस्षकार दोस्तों स्वागत करते हूँ आप सब का आपके अपने यूटीब चैनल में जिसका नाम है स्पेशल एजुकेशन सो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो हमारी सीरीज चल लिए 10 टेस 10 मोक टेस्ट की जिसमें की फर्स्ट मोक पेपर आप लोगा कंप्लीट हो गया था फर्स्ट पार्ट कंप्लीट कर दिया था यह आपका सैकेंड मोक नमबर टू ठीक है कलरक एंड फायरमेन के लिए मैंने पीडियाफ डाल दी लिंक नीचे डिस्क्रीप्शन वोक्स में है फर्स्ट लिंक मिल जाएगा आपको जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हो ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना कोई टैम वेस्ट किये सबसे पहले हम लोग फर्स्ट कोशन की तरफ मूव करत है और दोस्तों स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इंफॉमेशन और शेयर करना चाहूंगा एक्चुली इस पर मैं अलड़ी आपको वीडियो बना कर इंफॉर्म कर चूँगा हूँ फायरवैन का जो ग्रूप है वो ओलड़ी टैलिग्राम पर बना हुआ था जिसकी मैं मैं आप लोग इसा लिंक शेयर कर दूँगा नहीं बना हुआ तो मुझे इंफॉर्म कर देना आज आज का वेड करूँगा कल से कल नहीं तो मैं आपको कलर का नया ग्रूप बना लूँगा सो कलर के जितने भी कैंडियेट सा उसमें जोइन हो सकते है ठीक है तो चली स्टार के नए मुख्या मंतरी सी एम चीफ मिनिश्टर कौन बने है ओप्शन साब के सामने है आप लोग अपना राइट अंसर टिक कर लो मैं आपको इसका राइट अंसर बता रहा हूं इसका राइट अप्शन नमबर है भुपेंदर पटेल एंड वन मोर इंपोर्टन थिंक आप लोग मुझे अपना स्कोर मैंशन करोगे ये वीडियो एंड होने के बार आउट अफ जितने भी कोशन हम कवर करेंगे तो टोटल कोशन में से कितना आप लोग का स्कोर रहा कितने कोशन आपके साहिवे मुझे जरूर बताना ठीक है तो गुचरात के जो नहीं चीफ मिनिश इंजिनियर ये कोशन किो इंपोरेंट होता है इसलिए इंपोरेंट होता है क्योंकि ये फ़र्स्ट Wumens England इंजिनियर बनी ये कहां सेंटर कॉ फई सेंटर कॉल फील्ड में काम करने वाली दो इसका आपको नाम बताना है तो इसका जो राएट आंसर वहर शीवान Hehe मीना option number d is the right answer अगला question आप लोग के सामने है who has been appointed as the new prime minister of the Lebanon Lebanon के नए prime minister कोन बने है तो Lebanon के दोस्तों जो नए prime minister बने है वो बने नजीम मिकाटी और इसकी capital और currency आप लोग मुझे comment box में answer करके बताना ठीक है and जितने भी नए states है जितने भी नए countries है उनके जो भी prime minister या president बने है उनको याद कर लेना specially उनकी capital और currency भी याद कर लेना ठीक है अगला question आपके सामने है who has been appointed as the prime minister of the Morocco Morocco के prime minister आप लोग को बताने है इसका जो right answer हो है Aziz Akanoch option number b is the right answer ठीक है next question आपके सामने है who is the author of the book इसको important mark कर लेना book है एक जिसका नाम है human rights and terrorism in India book का नाम है human rights and terrorism in India इसके author कोन बने है ठीक है options आपके सामने है इसका right answer आप लोग को बताने है तो इसके जो author बने है वो बने है supermaniam swami option number b is the right answer ठीक है important book है mark कर लेना तो अब आते हैं हम लोग computer के section पर computer के काफी जादा question आपको आते होगे easy लग रहे होगे क्यों क्यों कि already मैं आपको बहुत सारी videos प्रवाइड करवा चुक हूँ computer की अगर आप लोग ने वो videos नहीं देखी तो जरूर एक बार exam से पहले go through हो लेना उन सब videos से तो computer का पहला question आपके सामने है computer monitor is also known है जो आपका computer का monitor होता है computer की screen होती है monitor होता है उसको आप लोग और क्या कहते है उसको कहते है हम VDU option number C is your right answer और VDU की full form क्या होते है यह आप लोग बताओगे comment box में अगला question आपके सामने arrange in the ascending order of the units of the memory terabyte, kilobyte, gigabyte और megabyte इन सारी memories को आपको ascending order में arrange करना है ascending order मतलब ascending order मतलब की बढ़ते होगे करम में so इसको आपको arrange करना है ठीक है तो इसका जो right answer होगा वोगा option number option number C ठीक है पहले आएगा kilobyte then आएगा megabyte then आएगा gigabyte then आएगा terabyte ठीक है पहले आएगा kb फिर इससे बड़ा है megabyte mb फिर इससे बड़ा है gigabyte gb फिर आएगा tb जो आपका terabyte होता है यह होगा आपका ascending order ठीक है so option number C is the right answer अगला question आपके सामने है which one of these stores more than a dvd मतला dvd से ज़्यादा data इन में से क्या चीज़ा है जो store करती है cd-rom, floppy, blu-ray disk या red ray disk options आपके सामने है और इसका जो right answer है blue ray disk option number C is the right answer जो की dvd से ज़्यादा data store कर सकती है अगला question आपके सामने है 8 bits make up a dash जो 8 bits होती है वो किसके ब्राबर होती है so 8 bits मिलके आपका 1 byte बनाती है 1 byte equal to 8 bits होता है अगर exam में पूछा जाएगी 1 nibble किसके ब्राबर होता है so 1 nibble यह important question है काफी टाइम पर पूछा गया तो 1 nibble दोस्तों आपका 4 bit के ब्राबर होता है और examination में इसका उल्टा भी तो इसका दोस्तों जो राइट अंसर होगा वो होगा RAM option number A is your राइट अंसर random access memory RAM की full form होती है और जो ROM होती है यह आपकी read only memory होती है अगला question आपके सामने था printed output 4 में computer is called जो आपके computer में printed output निकलता है ठीक है तो वो आप लोग का क्या होता है तो वो होता है आप लोग का hard copy option number C काफी easy question है और जो आपके screen पर दिखती है कोई भी आपका document है screen पर दिख रहा है उसको हम बोलते है soft copy ठीक है और जो आपका print होकर आता है printer से वो होती है आपकी hard copy उसको बोलते है printed output और जो soft copy मैंने आपको बताई दिया अगला question आपके सामने dash is the process of dividing the disk into tracks and sector इसको important mark कर लेना तो उस process को क्या कहते है disk को tracks और sector में divide करने की process को क्या कहते है तो इसका right answer है formatic option number B is your right answer ठीक है अगला question आपके सामने English का question है इसमें actually direction नहीं है मैं आपको बता देता हूँ इसमें आप लोग को error find out करना है कौन से part में इसमें error है वो आप लोग को find out करना है so first question आप लोग के सामने है the teacher scolded him always because he rarely reached school on time teacher हमेशा उसको डांडता है क्योंकि वो मुश्किल से ही time पर school आता है ठीक है मतलब time पर school तो आता है अब मुश्किल से time पर पहुँच पाता है हमेशा लेट आता है तो इसमें आप लोग को error find out करना है so आप लोग लोग से tick mark कर लो मैं इसका right answer बता रहा हूँ इसका right answer है option number B यहाँ पर जो always है वो scolded से पहले आएगा क्यों क्योंकि always आप लोग का adverb है और जो adverb आती है वो आप लोग की verb से मेशा पहले आती है scolded हमारा verb है तो यहाँ पर आएगा always scolded the teacher always scolded him because he rarely reached school on time ठीक है अगला question आपके सामने direction दियो है in the following question a part of the sentence is bold नीचे दिये के question में sentence में एक part bold में दिया हुए and below the given alternatives bold part ABCD which में improve the sentence तो मतलब एक part दिया हुए bold में उसको आपको improve करना है तो कौन सा सही improve करेगा option पहला आपके सामने the brown shirt wants washing जो brown shirt है उसको दोने की ज़रूरत है तो यहाँ पर bold में दिया हुए wash तो wash को आपको replace करना है आपकी दिये गए option से तो इसका right answer आप लोग मांग कर लो वीडियो पोस करके मैं आपको इसका right answer बता रहा हूँ so the brown shirt has to wash नहीं होगा in need of wash नहीं होगा इसका right answer होगा requires wash अब कुछ candidate कहेगे यहाँ पर require क्या क्यों लगाया क्योंकि यहाँ पर बात होगी है brown shirt की जो कि एक singular है और singular के साथ जो verb आती है वो हमेशा आपकी first verb आती है साथ में SIES लगता है जो कि मैं already वीडियो की जो मैंने English की series अप्लोड की थी 100 rules of grammar की उसमें मैं आप लोग को cover करवा जगो तो इसका जो right answer होगा वो होगा option number C requires wash अगला question दोस्तों आप लोग के सामने है she could not help but laugh she could not help but laugh तो इसमें आपको but laugh को replace करना है तो यहाँ पर जो इसका right answer होगा वो होगा option number C no improvement यह जो आपका sentence है यह बिल्कुल right है ठीक है इसमें कोई भी error नहीं है no error का यहाला question है कल भी मैं जो वीडियो लेकिया था उसमें मैंने first question ही आप लोग को no error का दिया था अगला question आप लोग के सामने है what is the use of me attending the session इसमें आपको error find out करनी है what is the use of me attending the session मतला इस session को attend करने का क्या use है मेरे लिए क्या use है मेरा क्या use है इस session को attend करने का इसमें आपको error find out करनी है so options आपके सामने है आप लोग को answer mark कर लो मैं इसका right answer आप लोग को बता रहा हूँ तो यहाँ पर use of me नहीं आएगा यहाँ पर आएगा use of my ठीक है right answer बनेगा what is the use of my attending this session या the session अगला question आपके सामने है you shall have attended if the court had instructed you to do so you shall have attended if the court had instructed you to do so तो इसमें आपको error find out करनी है तो यह आपका conditional sentence का error है यह मैं आप लोग को अलड़ी बता चुक है हूँ सीरिस जो मैंने करवाई थी उसमे conditional sentence में अगर head plus verb की third form आजाए यहाँ पे head plus verb की third form है head instructed दिया हुआ है तो आपको याद रखने है if के साथ if के बाद head plus verb की third form आती है तो हमेशा जो आता है would have plus third form आता है तो second part में हमेशा आपका would have plus third form आता है तो option में हमारे पास है would have had to attend यह इसका right answer हो जाएगा so option number A is your right answer ठीक है यह था आप लोग का answer अगला question है आज के लिए बस इतना ही रखते है इतने सारे parts से और कितना score रहा आपका out of जितने भी question है उसमें से आप लोग का कितना score रहा mention कर लेना अगर आप लोग ने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया then please do subscribe the channel also press the bell icon so you can get all the latest updates from our channel so आज के लिए दोस्तों बस इतना ही रखते है